हेलो दोस्तों, वेलकम टू इलेक्ट्रॉनिक स्टडी. एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज हम पढ़ने वाले हैं आयत और वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करना। तो आइए शुरू करते हैं। आयत यानी रेक्टेंगल, इसके बारे में कुछ पहले हम बेसिक समझ लेते हैं। देखिए, आयत की जो सम्मुख भुजाएं हैं वो आपस में बराबर होती हैं। सम्मुख मतलब आमने सामने की भुजाएं, वो हमेशा बराबर होती हैं। और आयत का जो प्रत्येक कोण बनेगा वो कितने अंश का बनेगा? नब्बे अंश का, ठीक है ना। अब इसमें समझते हैं आयत का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल मतलब होता है लंबाई गुणित चौड़ाई, यानी लेंथ गुणित ब्रीथ। आयत का विकर्ण होता है under root L square plus B square, यानी करणी में लंबाई और चौड़ाई का वर्ग। आयत का परिमाप कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए, दो बार इसमें लंबाई है और दो बार चौड़ाई है, तो दो को हम कॉमन ले लेंगे और एल प्लस बी कोष्टक में लिख लेंगे, यानी टू एल प्लस बी, इसका परिमाप हो जाता है। अब एक क्वेश्चन और आता है कमरे से संबंधित, यानी कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल। तो उसमें क्या करेंगे, परिमाप में सिर्फ हम एच का गुणा और कर देंगे तो हमें दीवारों का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। आइए क्वेश्चंस करते हैं कुछ। देखिए, पहला क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई यदि 10 मीटर हो व चौड़ाई 8 मीटर है तो इसका क्षेत्रफल व परिमाप ज्ञात कीजिए। तो क्षेत्रफल क्या होता है? एल गुणित बी, यानी लंबाई गुणित चौड़ाई। तो 10 गुणित 8 कर लेंगे तो 80 मीटर हमारा क्षेत्रफल हो जाएगा। और परिमाप का क्या करेंगे, टू एल प्लस बी, यानी दो गुणित, दो गुणित लंबाई प्लस चौड़ाई। तो दो गुणित दस प्लस आठ यानी दो गुणित अठारह, तो अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस मीटर इसका परिमाप हो जाएगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं। एक आयत, एक आयताकार भूखंड की लंबाई व चौड़ाई क्रमशः 40 मीटर व 30 मीटर है, तो इसका विकर्ण ज्ञात कीजिए। अब देखिए, विकर्ण का फॉर्मूला क्या था, करणी में एल का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, तो करणी में 40 का स्क्वायर प्लस 30 का स्क्वायर कर लेंगे तो 40 का स्क्वायर आ जाएगा 1600 और 30 का आ जाएगा 900। इन दोनों को जोड़ने पर करणी में आ जाएगा 2500, और 2500 किसका स्क्वायर रूट होता है, 50 का, तो 50 हमारा आंसर हो जाएगा। <clears throat> अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। एक आयत का क्षेत्रफल 1200 मीटर स्क्वायर है, यदि इसकी लंबाई 40 मीटर हो तो चौड़ाई क्या होगी। चूँकि क्षेत्रफल होता है एल गुणित बी, और जो हमें दिया है 1200, यानी लंबाई गुणित चौड़ाई के बराबर रख लेंगे हम 1200 को। अब 40 दिया है हमें एल यानी लंबाई गुणित बी निकालना है, तो 1200 बटे चालीस कर देंगे तो बी बराबर आ जाएगा 30 मीटर, यानी इसकी लंबाई 40 होगी और चौड़ाई 20 मीटर हो जाएगी। आइए आगे बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन देखिए, एक आयत की लंबाई 15 सेंटीमीटर है व विकर्ण की लंबाई 17 सेंटीमीटर है, तो क्षेत्रफल क्या होगा। अब विकर्ण मतलब यहाँ देखिए, ये जो 17 मीटर मैंने जो बनाया है सेंटीमीटर, ये इसका कर्ण हो जाएगा, ठीक है ना। और इसकी जो लंबाई दी है वो 15 मीटर है, तो हमें इसकी क्या निकाल, सॉरी लंबाई निकालनी है, चौड़ाई 15 दी हुई है, तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। अब देखिए लंब हमें दिया है सत्रह का वर्ग, लंब निकालना है तो, और आधार भी दिया है पंद्रह का वर्ग। तो सत्रह का वर्ग होता है दो सौ नवासी और पंद्रह का होता है दो सौ पच्चीस। दो सौ नवासी में से जब हम दो सौ पच्चीस को घटाएंगे तो हमें मिलेगा चौंसठ, जो कि करणी में मिलेगा। और चौंसठ किसका रूट होता है, तो वो होता है आठ का। तो हमें ये तीनों भुजाएं पता चल गई। अब इनने पूछा है कि क्षेत्रफल क्या होगा, तो क्षेत्रफल के लिए हम क्या करेंगे, लंबाई गुणे चौड़ाई। देखिए ना, तो पंद्रह गुणित आठ कर देंगे लंबाई गुणित चौड़ाई में, तो हमें मिल जाएगा एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर, जो कि इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। एक और क्वेश्चन समझते हैं। देखिए दिया है एक आयताकार पार्क की लंबाई नब्बे मीटर व चौड़ाई साठ मीटर है, इसके अंदर चारों तरफ पाँच मीटर रास्ता है, तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये यूपी टेट का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, पार्क का क्षेत्रफल निकालेंगे, जो कि हमें दिया गया है कितना, नब्बे और साठ सेंटीमीटर। तो नब्बे गुणे साठ करेंगे तो मिल जाएगा चौवन सौ। अब रास्ते का निकालना है तो हम क्या करेंगे, चूँकि रास्ता अंदर बना है तो यह पाँच पाँच मीटर दोनों साइड से घट जाएगा। तो जो जो इसकी चौड़ाई नब्बे मीटर थी वो रास्ते के अंदर की अंदर के भूभाग की कितनी बचेगी, अस्सी मीटर। और जो इसकी लंबाई साठ मीटर थी वो भी दस मीटर घट जाएगा पाँच पाँच दोनों साइड से, तो ये बचेगा पचास मीटर। तो इसका हुआ चौवन सौ और अंदर जो रास्ते अंदर वाला जो भूखंड बचा उसका कितना हुआ, अस्सी गुणित पचास यानी चार हज़ार। अब इनने पूछा है रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो बड़े वाले जो भूखंड था उसमें से छोटा वाला भूखंड हम घटा देंगे तो बीच में जो रास्ता बनाया गया वो हमें पता चल जाएगा। तो चौवन सौ में से हम चार हज़ार को घटाएंगे तो हमें मिल जाएगा चौदह सौ मीटर स्क्वायर, जो कि रास्ते का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो लगभग हमने रेक्टेंगल यानी आयत से जुड़े हुए सभी क्वेश्चन किए जो कि अभी तक पूछे गए हैं जिस जिस टाइप्स के। अब हम समझते हैं वर्ग यानी स्क्वायर। तो देखिए वर्ग के बारे में भी कुछ हम फैक्ट समझ लेते हैं। वर्ग की जो चारों भुजाएं हैं वो बराबर होती हैं, यानी ये एक समान होती हैं, और वर्ग भी विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं, जहां ये एक दूसरे को समझ समद्विभाजित करते हैं वह नब्बे अंश का कोण बनता है। आप इसमें देख रहे होंगे ये एक दूसरे दो विकर्ण डाले गए हैं, ये एक दूसरे को जहाँ पर समद्विभाजित कर रहे हैं यहाँ पर प्रत्येक कोण यानी 90 डिग्री का बनेगा। अब इसकी कुछ फॉर्मूला देख लेते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग यानी ए स्क्वायर, ए मतलब भुजा। और वर्ग का परिमाप कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए इसमें चार भुजाएं हैं और चारों को हम ए मानेंगे क्योंकि चारों समान हैं, तो परिमाप हो जाएगा फोर ए यानी चार गुणित ए। अब विकर्ण निकालना है तो ए रूट टू हो जाएगा, कैसे, देखिए यहाँ पर चूँकि यहाँ पर ए हमारा चार बार आया है तो चार का रूट टू बन जाएगा और ए हमारी भुजा आ जाएगी तो ए रूट टू हो जाएगा। अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक वर्ग की जो भुजा है वो 20 मीटर है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्योंकि क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग और भुजा हमें दी गई 20, तो 20 का स्क्वायर कर देंगे तो आ जाएगा 400 मीटर स्क्वायर। दूसरा क्वेश्चन देखिए, उस वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा जिसका विकर्ण 6 मीटर हो। तो इसके लिए एक फॉर्मूला है विकर्ण का स्क्वायर अपॉन टू। यदि विकर्ण दिया हो और क्षेत्रफल ज्ञात करना हो तो ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो विकर्ण क्या दिया है 6, यानी 6 का वर्ग यानी 36, 36 बटे दो कर देंगे तो हमारा 18 आंसर आ जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए, एक वर्ग का क्षेत्रफल 2500 मीटर स्क्वायर है तो इसकी भुजा ज्ञात कीजिए। क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का वर्ग, क्षेत्रफल दिया है 2500 तो 2500 के बराबर लिख लेंगे ए स्क्वायर। अब ए स्क्वायर बराबर करणी में पहुंच जाएगा 2500 क्योंकि भुजा का स्क्वायर लगा हुआ है, और ए बराबर हो जाएगा 2500 किसका स्क्वायर रूट होता है 50 का, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। <clears throat> एक और क्वेश्चन देखिए चौथा, एक वर्ग जिसकी एक भुजा 4 मीटर है तो इसका परिमाप व क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए भुजा दी है, क्षेत्रफल होगा ए स्क्वायर यानी चार गुणे चार, तो 16 मीटर हमारा, 16 मीटर स्क्वायर हमारा आ जाएगा क्षेत्रफल। और पूछा है परिमाप, तो परिमाप होता है फोर ए यानी चार गुणे ए, ए कितना दिया है चार, तो चार गुणे चार कर देंगे तो 16 मीटर ही हमारा परिमाप आ जाएगा। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, माफ़ कीजिएगा इतने ही क्वेश्चन आज की।